दोस्तों क्या चल रहा है? देखो इंडिया में ना अलग अलग तरीके के स्मार्टफोन बायर्स होते हैं। किसी को एक अच्छा कैमरा वाला फ़ोन चाहिए, किसी को फ़ोन में अच्छा डिस्प्ले चाहिए कंटेंट वगैरह देखने के लिए, और बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं कि जिनको एक चीज़ में फ़ोन स्पेशल हो वो नहीं चाहिए। भाई फ़ोन ऑलराउंडर होना चाहिए, मतलब सारी चीज़ें एकदम बेस्ट ना हो लेकिन अच्छी हो। और फिर लास्ट आती है अपनी वो कैटेगरी कि भाई फ़ोन का परफॉर्मेंस तगड़ा होना चाहिए। ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं। अब परफॉर्मेंस तगड़ी किसको चाहिए? उन लोगों को जिनको करनी है भाई गेमिंग। तो अगर 25,000 के नीचे कोई गेमिंग फ़ोन देख रहे हो तो पांच प्रोसेसर मैं आपको बताऊंगा जिनके साथ आने वाले फ़ोन्स को आप परचेज कर सकते हो 25,000 के नीचे। तो फिर ज़्यादा देर किस बात की, एक एक करके जान लेते कौन से है वो प्रोसेसर। तो अपनी इस लिस्ट में जो पांच नंबर पे प्रोसेसर है वो है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050। इसी साल मई मंथ में यानी पिछले महीने लॉन्च हुआ था। ये प्रोसेसर सिक्स एन एम का है और पाँच लाख के ऊपर एंटूटू स्कोर करता है। L P D R five RAM U F S three point one की स्टोरेज तक को सपोर्ट कर लेता है। फोर के रिकॉर्डिंग को सपोर्ट करता है। फोर के में वीडियो प्लेबैक का सपोर्ट मिलता है, मतलब फोर के में आप वीडियो प्ले कर सकते हो। और बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यानी गेमिंग की, तो आप इसमें सिक्सटी एफ पी एस में बी जी एम आई वगैरह खेल सकते हो। कॉल ऑफ ड्यूटी हो, फ्री फायर हो, आप मीडियम सेटिंग में काफ़ी अच्छी गेमिंग कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद जो नंबर चार पे प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन seven seventy eight G plus, जो कि अक्टूबर 2021 में लॉन्च हुआ था। हाँ, थोड़ा सा पुराना है लेकिन प्रोसेसर अच्छा है। सिक्स एन एम का प्रोसेसर है और पाँच लाख अस्सी हज़ार से ऊपर एंटूटू स्कोर करता है। आपको इसमें L P D R five RAM U F S three point one के स्टोरेज तक का सपोर्ट मिलता है। फोर के में वीडियो प्ले कर सकते हो, फोर के में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, मतलब प्रोसेसर से रिकॉर्ड नहीं कर सकते, वरना बहुत सारे लोग गलत मतलब निकालेंगे कि भाई प्रोसेसर से कोई कैसे वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। तो ये प्रोसेसर सपोर्ट करता है। अब फोन में आपको वो सपोर्ट मिलेगा नहीं मिलेगा वो ब्रांड के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि ये ना हमने बहुत बार देखा है एक ही प्रोसेसर अलग अलग प्राइस रेंज में अलग अलग परफॉर्मेंस देता है। मतलब एक फ़ोन में आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिल रही है तो उसी प्रोसेसर के साथ एक फ़ोन बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस देता है। तो बस ये ध्यान में रखना कि बहुत कुछ ब्रांड के हाथ में होता है। लेकिन भाई आप ऐसे गेमर हो, ऐसी छोटी मोटी गेमिंग आपको चलती नहीं, हमें तो भाई एकदम हाई ग्राफिक में गेमिंग करनी है, तो इसके लिए आगे के जो तीन प्रोसेसर है वो आपके लिए सही रह सकते हैं। उसमें से जो तीसरे नंबर पे आता है वो है स्नैपड्रैगन 870, जो कि आया था जनवरी 2021 में। सेवन एन एम का है और सात लाख से ऊपर एंटूटू स्कोर करता है। L P D R five RAM U F S three point one की स्टोरेज तक को सपोर्ट कर लेता है। और बहुत अच्छी बात है कि एट के का सपोर्ट मिलता है, एट के में वीडियो प्ले भी कर सकते हो और एट के आपको रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन मिलता है प्रोसेसर में, फ़ोन में नहीं, वो ब्रांड के हाथ में रहेगा। लेकिन अपना तो मेन काम है भाई गेमिंग का। गेमिंग कैसी है तो अड्रीनो 650 जीपीयू मिल रहा है। इस प्रोसेसर के साथ हमें गेमिंग के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन देखने को मिला था आईकू नियो 6, जो कि तीस हज़ार का मिलता था, लेकिन आजकल 25,000 के नीचे मिलता है। तो हाँ भाई, इस प्रोसेसर की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। इसके बाद नंबर टू पे जिस प्रोसेसर को मैंने रखा है, मुझे लगता है कि शायद ही कोई होगा जिसको इस प्रोसेसर के बारे में पता नहीं होगा, जो कि है मीडियाटेक डायमेंसिटी 8100। 2022 में मार्च मंथ में लॉन्च हुआ था।
फाइव एन एम का है तो भाई बैटरी बहुत ज़्यादा बचाएगा। एंटूटू स्कोर की बात करें तो आठ लाख पंद्रह हज़ार एंटूटू स्कोर इसका L P D R five RAM U F S three point one के स्टोरेज तक को सपोर्ट करता है। Four K video playback, four K video recording का सपोर्ट मिल जाएगा। और बात करें यहाँ पर गेमिंग की तो आप इसमें नाइन्टी एफ पी एस में गेमिंग कर सकते हो, हाई ग्राफिक तक पुश कर सकते हो। तो one of the best processor है ये 25,000 के नीचे। और हाँ, सबको ये भी पता है कि इस प्रोसेसर के साथ फ़ोन कौन सा मिलता है 25,000 के नीचे, और आजकल तो भाई 20,000 के आसपास भी मिल रहा है। इसके बाद लास्ट यानी अपनी लिस्ट का टॉप प्रोसेसर जो कि है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट। ये प्रोसेसर दिसंबर 2022 में लॉन्च हुआ था। फाइव एन एम का ये भी, तो बैटरी काफ़ी अच्छी बचा लेगा, जितने कम एन एम का होता है उतनी बैटरी बचाता है, सबको पता है। और यहाँ पर बात करें इसके एंटूटू स्कोर की तो सेम आपको यहाँ पर आठ लाख पंद्रह हज़ार एंटूटू स्कोर मिलता है। L P D R four X RAM, U F S three point one तक की स्टोरेज को सपोर्ट कर लेता है, लेकिन यहाँ पर आपको एट के तक का सपोर्ट मिल जाता है वीडियो प्लेबैक में और वीडियो रिकॉर्डिंग में। और लास्ट में बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की यानी गेमिंग की, तो अड्रीनो सिक्स सिक्सटी जी पी यू मिलता है, जिसकी वजह से आप नाइन्टी एफ पी एस में गेमिंग कर सकते हो, सिक्सटी एफ पी एस में हाई ग्राफिक तक जा सकते हो। और स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट की परफॉर्मेंस तो पता है भाई, मतलब स्नैपड्रैगन की एट सीरीज जो फ्लैगशिप सीरीज होती है उस सीरीज का प्रोसेसर है और एक टाइम पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर था। तो ये थे वो पांच बेस्ट प्रोसेसर जो 25,000 के नीचे आने वाले फ़ोन में आपको देखने को मिलते हैं। मैं एक और वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें आपको मैं फ़ोन बताऊंगा कि कौन से फ़ोन बेस्ट है 25,000 के नीचे। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।